Hello friends, welcome back to mesaheli channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ चकली की रेसिपी, जो कि बिल्कुल आसान तरीके से बना के दिखाने वाली हूँ, बिना कोई झंझट, बिना बिगड़े हुए। इस तरीके से आप चाहे तो चकली बना के रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज जो चकली बनने वाला है वो बनेगा चावल के आटा से, जो कि बिल्कुल आसानी से आपको मार्केट में मिल जाएगा। आप चाहे तो घर में भी चावल का आटा तैयार कर सकते हैं और एक कप ही चावल के आटा से आज बना के दिखाने वाली हूँ। तो सबसे पहले इसे छन्नी में डाल के अच्छे से छान लीजिएगा और बिल्कुल बारीक हमारा आटा है। आपके पास मार्केट का आटा है तो आप ले सकते हैं, नहीं है तो आप अरवा चावल को मिक्सर जार में डाल के पीस के बारीक करके उसका पाउडर ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जब आटा आप ले रहे हैं तो किसी भी कप, कटोरी, ग्लास किसी से भी आप नाप के लीजिएगा, जिससे कि इसमें पानी का मात्रा आपको सही समझ में आए और आपका चकली ना ही गीला हो और ना ही उसका डिज़ाइन जो हो वो ख़राब हो, बहुत अच्छा बन के आएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर चढ़ा ली हूँ चूल्हे पर बर्तन और इसमें डाल देना है जितना हमारा आटा है उतना बराबर से पानी। तो एक कप हमारा आटा है, इसमें एक कप ही पानी डालना है और पानी को अच्छे से उबलने तक इसे पकने देना है। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी क्लिक ज़रूर कीजिएगा और ऑल को भी ज़रूर दबाइएगा। इससे क्या होगा, अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जाएगा और आप हमारे हर वीडियो को आप देख पाएंगे। अब इसमें डाल देती हूँ स्वाद के अनुसार नमक। आप जितना आटा का बना रहे हैं उस अनुसार से नमक डालिएगा। नमक ना ज़्यादा हो ना कम हो। कम हो जाता है तो भी चकली खाने में टेस्टी नहीं लगता है, ज़्यादा हो जाता है तो वो तो बर्बाद ही हो जाएगा। अब पानी को अच्छे से उबलने देना है। जब तक हमारा पानी अच्छे से उबलेगा नहीं, इसमें आटा नहीं डालना है, नहीं तो चकली का आटा अच्छे से तैयार नहीं हो पाएगा और जब आप चकली बनाएंगे तो वो टूटेगा। तो पानी अच्छे से उबल चुका है फ्रेंड्स। अभी मैं गैस के फ्लेम को लो कर दी हूँ। लो करने के बाद इसमें अच्छे से चावल के आटे को डाल देना है और मिक्स कर देना है पानी के साथ ही। तो देख पा रहे हैं कितना अच्छा से उबल रहा है पानी। अब इसे अच्छे से मिक्स करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से अच्छे अच्छे से हमारा आटा पानी के साथ मिक्स हो चुका है। अब इसमें ढक्कन लगा के इसे कम से कम दस मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए ज़रूर छोड़िएगा आटा को, जिससे कि आटा बहुत अच्छे से पानी के साथ फूल के सेट हो जाए। तो चलिए इसमें ढक्कन लगा कर दस मिनट छोड़ देती हूँ। दस मिनट के बाद इसे देखूँगी।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पर 10 मिनट हो चुका है आटे को रेस्ट करते हुए। अब चलिए इसे चेक कर लिया जाए। देखिए कितना अच्छा से आटा जो है सॉफ्ट हो चुका है। अब इसे दूसरे बर्तन में निकाल लेती हूँ, क्योंकि ये बर्तन बहुत ज़्यादा गर्म है तो इसमें काम नहीं हो सकता है, तो इसे दूसरे बर्तन में निकाल लेती हूँ। और भी आप चकली बनाने का वीडियो देखना चाहते हैं फ्रेंड्स तो हमारे चैनल पर बहुत सारे वीडियो अपलोडेड है। आप नए हैं तो नहीं देखे होंगे तो एक बार जाके देख सकते हैं, जिसमें कि पोहा की चकली बनाई हूँ, चावल के आटे की चकली बनाई हूँ, जिसे आप साल भर स्टोर करके रख सकते हैं बिना तेल में फ्राई किए हुए। जब आपको चाहिए होगा आप फ्राई करके खा सकते हो, ऐसा भी वीडियो है। तब इसमें डाल देती हूँ एक चम्मच जीरा और आधा चम्मच अजवाइन। आप छोटा चम्मच से एक चम्मच डाल सकते हैं और आपको अजवाइन का फ्लेवर पसंद नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं, अपने पसंद से आप मसाला इसमें डालिएगा। अब यहाँ पर एक छोटा चम्मच डाल रही हूँ लाल मिर्ची पाउडर। अब इसमें डाल देती हूँ तिल, सफ़ेद वाला तिल। तो यहाँ पर दो छोटे चम्मच, एक बड़ा चम्मच के बराबर यहाँ पर तिल भी डाली हूँ। तिल से चावल के आटे में जब चकली बनता है तो बहुत अच्छा देखने में भी बहुत अच्छा होता है और खाने में मज़ेदार होता है, तो आप ज़रूर तिल ऐड कीजिएगा फ्रेंड्स। अब इसके साथ ही डाल देना है आधा छोटा चम्मच से कम हींग। तो हींग भी आप ज़रूर डालिएगा, हींग से भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और इसके साथ ही दो चम्मच डालना है यहाँ पर तेल। रिफाइंड तेल डाल सकते हैं आप, यहाँ पर घी भी डाल सकते हैं, लेकिन ज़्यादा नहीं डालना है आपको। ज़्यादा डालिएगा तो चकली क्या होगा, जब आप तेल में फ्राई कीजिएगा तो वो बिखर जाएगा, टूट जाएगा। और बहुत ज़्यादा इसमें खास्ता डाल देंगे तो वो बहुत ज़्यादा जब फ्राई करेंगे तो तेल पी लेगा। तो कम ही मात्रा में आपको डालना है इसमें घी या तेल। अब आटे को मसल के अच्छे से सॉफ्ट कर ली हूँ, आप देख पा रहे हैं। और आटे को पाँच से सात मिनट तक अच्छे से मसल मसल के अच्छे लगाइएगा, उसके बाद ही इसका चकली बनाइएगा। तो आटे को जब तक ढक के रखना है, नहीं तो वो सूख जाएगा। अब यहाँ पर लेना है चकली मेकर। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, हमें सपोर्ट करें। तो इसमें अच्छे से चारों तरफ तेल लगा लेना है, जिससे कि आप इसमें आटा भरें तो वो चिपके ना। बहुत ही आसान रेसिपी है फ्रेंड्स, बस एक कप आपको चावल का आटा, थोड़ा मसाला लगेगा और झटपट से ये चकली बनके तैयार हो जाएगा। सिर्फ आपको ध्यान ये देना है कि जब आप चावल का आटा को गूँथ रहे हैं तो बहुत अच्छे से मसल मसल के उसे सॉफ्ट कीजिएगा और पानी का मात्रा सही से डालिएगा। यदि ज़्यादा डाल दीजिएगा तो आपके चकली में डिज़ाइन अच्छे से नहीं आएगा उभर के, और कम मसला हुआ रहेगा आटा तो जब आप चकली का डिज़ाइन डाल रहे होंगे तो वो बीच बीच से टूट जाएगा। तो अच्छे से इसे गूँथिएगा जिससे कि इसमें बहुत अच्छा सा लस्सापन आए, आटा बहुत ज़्यादा अच्छे से चिपचिपा हो, क्योंकि चावल का आटा है तो इसे अच्छे से गूँथना बहुत ज़रूरी है। बस इस चकली में इतना ही ध्यान देना है और बाकी आप समझ ही लेंगे। तो इस तरीके से आटे को भर देना है सांचे में।
तो पूरा आटा एक बार में आ जाएगा, एक कप का जितना होता है तो बड़ा साचा है, एक बार में ही आ जाता है। अब इसमें लगा देना है ढक्कन। तो फ्रेंड्स, आप पापड़ बनाने के शौकीन हैं, घर में पापड़ बना के रखना चाहते हैं बिल्कुल बाज़ार जैसे, तो आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। बहुत सारे पापड़ की रेसिपी आपको मिलेगा, जो कि बिना बेले हुए, बिना आटा गूँथे हुए, बिना धूप का भी बनाने का तरीका बताई हूँ। आपको अच्छा लगेगा तो आप ज़रूर बनाइएगा। और जहाँ पर आपको दिक्कत हो, समझ में ना हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं, मैं उसका जवाब ज़रूर दूँगी फ्रेंड्स। और थोड़ा सा आगे पीछे हो जाता है आप लोगों का कमेंट देखने में, तो आप लोग इससे नाराज़ मत होइएगा। मैं जब भी देखती हूँ तो अपने फ्रेंड्स का क्वेश्चन का आंसर ज़रूर देती हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, आप चकली बना के दिखाती हूँ। चकली बनाने के लिए एक बर्तन ले ली हूँ, इसमें पहले चकली का शेप दे देना है। तो चलिए आराम से चकली बनेगा। और देख पा रहे होंगे कि इसमें कितना उभर के डिज़ाइन आया है फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छे से। आपको यदि चकली बनाने में कष्ट हो रहा है, पहली बार आप चकली बना रहे हैं, तो क्या कीजिएगा कि आप जैसे लंबा लंबा इसका बना के और हाथ से भी इसे राउंड राउंड कर सकते हैं। और जब चकली बना लीजिएगा तो इसके किनारे में जो है उसे अच्छे से चिपका देना है, नहीं तो वो फ्राई करते समय में खुल जाता है। देखिए कितना अच्छा एकदम डिज़ाइनर चकली बन रहा है। इसमें देख रहे हैं डिज़ाइन कितना अच्छा काटा काटा के जैसा आ रहा है फ्रेंड्स। तो इसी तरीके से आप चकली का आटा लगाइएगा। बिल्कुल आपका आटा जो है नरम नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं होना चाहिए। तो इसी तरीके से पहले चार से पाँच चकली बना लेती हूँ, उसके बाद इसे फ्राई करना है। ऐसे आराम होता है। देखिए फ्रेंड्स, बहुत अच्छे से ये चकली बन के हमारा तैयार हुआ है। और बाकी का जो बचा हुआ है उसे बाद में बना लूँगी। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले तेल को गर्म होने के लिए रख दिया जाए। तेल हमारा गर्म है या नहीं इसे चेक कर लेती हूँ। पहले थोड़ा सा आप आटा में से डाल के देख लें। तो देखिए तेल हमारा बहुत अच्छे से गर्म है और तेल को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना, मीडियम गर्म होना चाहिए तेल हमारा। तो इसमें अब चकली को डालती हूँ। चकली को डालने के लिए आप इसी तरीके से पलटे पर लेकर आराम से डालें तेल के अंदर, नहीं तो हाथ पे छींटा आ सकता है। और चकली काफ़ी सॉफ्ट होता है तो टूटने का भी डर रहता है हाथ से उठाने से। तो इसमें दो से तीन हमारा चकली आराम से आ जाएगा पैन में। और जब भी आप चकली को फ्राई करें तो इसी टाइप के बर्तन में आप तेल डालें, थोड़ा फैला हुआ, तो इसमें बहुत अच्छे से चकली अच्छे से फैल फैल से ये पकता है और दो से तीन एक, एक बार में आपका आ जाएगा। तो अच्छे से इसे फ्राई होने देना है। जब एक तरफ से इसका गुलाबी सा कलर हो जाएगा फिर इसे पलट देना है, दूसरे तरफ से भी क्रिस्पी होने तक गुलाबी गुलाबी कलर करके और निकाल लेना है सारे चकली को। और खाने में बहुत ही मज़ेदार होता है, तो आप इसे ज़रूर बनाइएगा। आने वाला है दीपावली, तो आप चाहें तो अभी से ही इस चकली को बनाकर रख सकते हैं। बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा होता है। तो आप भी इसे ज़रूर बनाइएगा खाने में।
बहुत अच्छा लगेगा आपको। तो देखिए चकली का कलर बहुत अच्छे से आ चुका है, यानी कि हमारा चकली पक चुका है। जब चकली आपका हो जाएगा तो तेल में जो बबल्स आ रहा है वो कम हो जाता है, तो आप समझ लीजिएगा कि ये इसमें कच्चापन अब बिल्कुल भी नहीं बचा है। तो चलिए इसे निकाल लेती हूँ और इसी तरीके से बारी बारी करके सारे को फ्राई करके तैयार कर लेना है। इसे निकाल लेती हूँ फ्रेंड्स। जाली पर आप निकालें तो इससे क्या होगा, एक्स्ट्रा जो इसमें तेल, ऐसे तो तेल रहता नहीं है, थोड़ा बहुत रहता है, वो भी आराम से निकल जाएगा। तो आप ठंडा तेल में इसे नहीं डालेंगे और ना ही बहुत ज़्यादा गर्म तेल में डालेंगे, तो इससे भी आपका चकली बनने में थोड़ा सा अंतर आ जाता है। बहुत ज़्यादा गर्म तेल में डालेंगे तो चकली ऊपर से तो लाल हो जाएगा, लेकिन नीचे से कच्चा ही रहेगा, क्रिस्पी नहीं होगा। तो इसी तरीके से बाकी बचे हुए सारे चकली को बना के तैयार कर लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, सारे चकली हमारे बन के तैयार हो गए। देखने में काफ़ी सुंदर लग रहा होगा आपको और एकदम पूरा डिज़ाइन उभर के आया है, देख पा रहे हैं एकदम कांटा कांटा सा। अच्छा लगा होगा वीडियो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलती हूँ अगले वीडियो में फिर से।